नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज मैं आपके सामने बहुत ही अच्छा home plan लेकर आया हूँ, नॉर्थ फेसिंग home plan. इस प्लान की बात करें तो इसका टोटल एरिया बहुत बड़ा है, मतलब पचास गुने चौवालीस का है, लेकिन इसका निर्माण जो किया गया वो तीस गुना चौंतीस में किया गया है। ये मैं ब्लू से जो दे पा रहा हूँ, ये सभी दस इंच वाले ब्रिक्स को मैंने आउटर वॉल दिया है और ये अंदर वाले जितने भी वॉल अभी मैं दे पा रहा हूँ, ये सभी मैंने पाँच इंच वाले ब्रिक्स से को मानकर इसमें बनाया है। ये पाँच इंच वाले हैं, जितने भी अंदर वाले वाल हैं ये पाँच इंच के हैं, बाहर वाले वाल दस इंच के हैं। बात कर लें इसमें तो आपको टोटल इसमें आपको थ्री बेडरूम मिल जाते हैं। थ्री बेडरूम सभी स्टैंडर्ड साइज के हैं। एक बड़ा सा डाइनिंग हॉल है, आपको एक बरामदा है और एक स्टोर रूम भी है, रसोई घर है, सीढ़ी घर है और इसमें आपको एक अटैच्ड लेटरिन बाथरूम है और एक बाथरूम और एक लेटरिन बिल्कुल अलग से है। तो कुल मिला के ये वास्तु के अनुरूप बना हुआ बहुत ही अच्छा प्लान है। ये मैं रेड से सारे विंडो के सिंबल दे रहा हूँ।
यह प्लान उत्तरमुखी प्लान है। ये इसका ये जो ब्लैक से है ये इसका बाउंड्री वॉल है। बाउंड्री वॉल की लंबाई चौड़ाई की बात करें तो इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक 50 फीट है और यहाँ से यहाँ तक 44 फीट। पहले दिशाएँ मेंशन कर देते हैं। ये है आपका ईस्ट, अर्थात ये है पूर्व दिशा, और इसकी बात करें तो ये उत्तर दिशा है, इसमें ये उत्तर दिशा है और ये है आपकी पश्चिम दिशा और ये है आपकी दक्षिण अर्थात साउथ दिशा, ये आपकी नीचे की तरफ दक्षिण दिशा है। पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, उत्तर और पश्चिम, उत्तर और पश्चिम तरफ दो साइड इसमें से इसमें रोड है, इसमें रोड दो साइड है, एक रोड ये पश्चिम तरफ है और दूसरा रोड हमने इसमें बनाया नहीं है। चलिए मैं एक रोड का सिंबल दे देता हूँ कि ये रोड, ये रोड पश्चिम तरफ है और दूसरा रोड इसमें उत्तर तरफ है। तो इसे इस प्रकार से बनाया गया है कि दोनों तरफ से रोड ये यूज कर सकें। ये 50 फीट है, 50 फीट में यहाँ से यहाँ तक 15 फीट की दूरी छोड़ दी गई है, 15 फीट की दूरी इसमें छोड़ दी गई है। यहाँ आगे से यहाँ तक ये 4 फीट की दूरी छोड़ दी गई है, यहाँ से यहाँ तक 4 फीट की दूरी छोड़, छोड़ दी गई है। इसमें यहाँ मुख्य द्वार, द्वार लगना है। मुख्य द्वार थोड़ा सा मैं इसे मेंशन नहीं कर सका, ये करीब करीब सेंटर में लगना है, यहाँ मुख्य द्वार लगना है। ये 4 फीट का दूरी है, इधर भी इसमें 4 फीट की जगह छोड़ दी गई है, पीछे 1.5 फीट की जगह छोड़ दी गई है दक्षिण दिशा में। अब आइए सामने ये बरामदा है, यहाँ से ये प्रवेश करेंगे। ये बरामदा चाहे तो खुला रख सकते हैं, चाहे इस पर ग्रिल लग, लगा सकते हैं। ये 5 फीट की चौड़ाई में ये बरामदा है। ये घर का केंद्र है। केंद्र से इसे बिल्कुल वास्तु के 16 जोन में बांटते हुए, ये सभी मैंने जोन के लिए ये बांटा है, इस पर ध्यान नहीं देना है। 16 जोन में बांटते हुए कहाँ किन चीज़ों को एडजस्ट करना है उसके अनुसार इसे एडजस्ट किया गया है। ये बरामदा है, 5 फीट चौड़ाई है बरामदा यहाँ से यहाँ तक। बरामदे के बाद ये रूम है, रूम दस बाई ग्यारह का है। यहाँ से यहाँ तक दस है, यहाँ से यहाँ तक ग्यारह है, तो ग्यारह गुने दस का ये आपका रूम मिल जाता है। रूम का ये जो है डोर है अंदर में, अब चाहे तो यहाँ बाहर से भी दे सकते हैं। ये चार फीट की गली है, ये गली चार फीट की है। और ये रूम जो है इसकी यहाँ चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक तेरह फीट है और यहाँ से यहाँ तक नौ फीट है। ये तेरह गुने नौ फीट का ये वायु कोण में हो जाता है ये रूम। ये आपका ईशान कोण में बरामदा है, ईशान कोण में रूम है। ये घर का सेंटर, आप यहाँ से घर में प्रवेश करते हैं। इस रूम का डोर यहाँ ये दे दिया गया है। इस रूम से एक अटैच्ड लेटरिन बाथरूम दे दिया गया है। इसकी बात करें तो ये चार गुने आठ की है, चार फीट गुने आठ फीट की लेटरिन बाथरूम अटैच्ड को चाहे तो इसे आप अलग से बना सकते हैं। यहाँ डोर दे दीजिएगा तो इस रूम से अटैच नहीं होगा। इसे इस रूम से गेस्ट रूम समझ के इसमें एक रूम के साथ अटैच्ड कर दिया गया लेटरिन बाथरूम। आप यहाँ हॉल में प्रवेश कर जाते हैं। हॉल में आपको ये आपको सीढ़ी घर मिल जाता है बिल्कुल पश्चिम दिशा में वास्तु के अनुरूप। अब वास्तु के अनुरूप पश्चिम दिशा में शौचालय बिल्कुल सही जगह पे शौचालय एडजस्ट किया गया है। आप देख लीजिए यहाँ से आप सीढ़ी पर प्रवेश करते हैं ऊपर, यहाँ से आप ऊपर चले जाते हैं। एक डोर आपका ये पश्चिम दिशा में सीढ़ी के नीचे से इस पश्चिम दिशा में खुलता है एक डोर, और यही नीचे से आपको एक बाथरूम, एक इसमें से एक शौचालय है, एक बाथरूम है, एक शौचालय है, ये टॉयलेट है और ये बाथरूम है। अलग-अलग निर्माण कर दी गई है रिक्वायरमेंट के अनुसार। इसकी बात कर ले तो ये आपको चार, चार बाई चार, चार बाई चार का ये, चार बाई चार का ये मिल जाता है आपको। सीढ़ी की चौड़ाई सात फीट है, टोटल सीढ़ी की चौड़ाई सात फीट रखी गई है। लंबाई यहाँ से यहाँ तक तेरह फीट है, ये मैंने बताया। ये बिल्कुल एक सिमेट्रिक सीधा में है। ये भी तेरह, ये यहाँ से दस है, यहाँ से यहाँ तक तेरह है, तो तेरह गुने दस का ये मास्टर रूम मिल जाता है आपको नैऋत्य कोण में। और आपको यहाँ बिल्कुल अग्नि कोण में ये रसोई घर दे दिया गया है, जिसे हम किचन कहते हैं। ये रसोई घर, मैं इसमें रसोई घर का ये सिंबल लगा देता हूँ। ये किचन है। किचन की बात करें तो ये यहाँ से यहाँ दस और यहाँ से यहाँ आठ, आठ गुने दस का ये रसोई घर बिल्कुल ये देख लीजिए, ये जो है बिल्कुल रसोई घर का ये मैंने जो बांटा है, ये रसोई घर में स्लैब पे पड़ना चाहिए था, बिल्कुल इस अनुसार जो बांटा गया उसके अनुसार इसमें रसोई घर बना गया। एक यहाँ पे छोटा सा इनको स्टोर रूम दे दिया गया है छः बाई छः का। ये यहाँ से यहाँ तक छः है और यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक छः है, छः बाई छः का स्टोर रूम दे दिया गया। ये चाहे तो स्टोर रूम बनाएं या फिर इसे खुला रख सकते हैं इच्छा अनुसार। एक अच्छे खासे बड़े साइज का डाइनिंग स्पेस इनको बीच में मिल जाता है, थोड़ा सा डाइनिंग स्पेस इस प्रकार से मिलता है। ये पूरा यहाँ तक का जगह डाइनिंग के रूप में और लिविंग एरिया के रूप में यूज कर सकते हैं। पूर्व दिशा में ये इनको एक डोर दे दिया गया, ये पूर्व दिशा में निकलने के लिए ये इनको एक डोर दिया गया। मैं इसमें थोड़ा सा एक सिंबल बना देता हूँ तो ये लगेगा कि यहाँ पर ये डोर है। चलिए मैंने इसमें सीढ़ियाँ बना दी तो लग रहा है कि चलिए ये डोर है। ये पूर्व दिशा में निकलने के लिए एक डोर है। पूर्व दिशा में यहाँ से यहाँ तक पंद्रह फीट काफ़ी स्पेस है, अपना किसी भी पर्पज से यूज कर सकते हैं। पूर्व दिशा में इस स्थान पे इनको जल के लिए व्यवस्था कर लेना है, बिल्कुल ईशान कोण वाले स्थान में, बिल्कुल कॉर्नर पे करने की आवश्यकता नहीं है। आप इसमें थोड़ा सा कॉर्नर से हट के भी कर सकते हैं। मतलब आपको प्रयास करना है कि सुविधा भी हो और इस एरिया में, इतने एरिया में से कहीं पर भी आप इसमें जल की व्यवस्था इस स्थान पर कर लें, कूप बना लें या हैंड पंप लगा लें, मोटर लगा लें, बोरिंग करा लें, जो भी यहाँ जल की व्यवस्था कर लें। शौचालय के लिए इनको टॉयलेट की व्यवस्था करना, चूँकि पश्चिम दिशा में जगह कम छोड़ी गई है तो शौचालय की व्यवस्था आप इसके नीचे कर सकते हैं। इसके नीचे ये जो शौचालय बना हुआ है, इसमें लेटरिन बाथरूम बैठे, इसके नीचे से लेके पूरा ये इतना एरिया कवर करके आप बना सकते हैं, जिसके मेन होल आप इस गली में मेन होल उसके छोड़ सकते हैं। कभी भी साफ करने की आवश्यकता हो तो मेन होल से आप इसे साफ कर सके। तो बिल्कुल ये वास्तु के अनुरूप एडजस्ट की गई है। इसका टोटल निर्माण की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक तीस फीट लिया गया है, ये टोटल तीस फीट लिया गया है और यहाँ से यहाँ से यहाँ तक चौंतीस फीट, मतलब तीस बाई चौंतीस में ये 3BHK बहुत ही अच्छा बना हुआ है।
अड़तीस फीट, तीस गुने अड़तीस फीट में।
अब बहुत इसमें खाली स्पेस भी पड़ा हुआ है, ये चाहे तो भविष्य में इसमें निर्माण भी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा नक्शा है, इससे मिलता जुलता आपके पास कोई प्लान ये एरिया हो, प्लॉट हो, तो इस प्रकार की चीज़ों को वहाँ पर बनाया जा सकता है। बिल्कुल वास्तु के 16 जोन में मैंने इसे बांट के बनाया है, बिल्कुल वास्तु के अनुरूप है। इसमें वास्तु के 90% चीज़ों का प्रयोग किया गया है। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।